ही प्यारे व्यूअर्स, कैसे हो यार? ठीक हो ना? गाइस, आप लोगों ने तो देखा ही था काव्या एंड लावण्या लव स्टोरी के प्रीवियस पार्ट में कि यहाँ बेचारी लावण्या की तो बैंड बज गई थी। काव्या का जल्लादपन तो उसने शायद देख ही लिया था थोड़ा सा, जिससे वो बुरी तरह से डर भी गई थी और उसे काफ़ी गुस्सा भी था क्योंकि उसकी इस सो कॉल्ड न्यू फ्रेंड ने भी उसे चीट ही कर दिया था ना। मतलब कहा जाए तो उसने भी तो बस उसे वैसे यूज़ ही किया था अपने मतलब के लिए, जिस पे लावण्या आपको और भी बुरा लग रहा था। लावण्या डिसाइड करती है कि बस बहुत हो गई मेरी हेल्पिंग नेचर, हमेशा मुझे फंसा ही देती है, आज के बाद बस अब मैं खुद की हेल्प करूँगी, कभी किसी और की हेल्प नहीं करूँगी। दूसरों की हेल्प करने के चक्कर में मैं खुद ही फंस जाती हूँ, कभी किसी पे ट्रस्ट नहीं करूँगी। लावण्या इतना बोल के अपना काम करने लगती है। यहाँ दूसरी तरफ काव्या वो अपने कैबिन में थी और कुछ सोच रही थी। काव्या को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था, बहुत ज़्यादा, बार बार उसे कोई चीज़ बहुत ज़्यादा सता रही थी और काव्या इन सबसे बाहर निकलने के लिए वहीं बैठे बैठे जो है वो स्मोक करती है। लेकिन उसने अपने ऑफिस में स्मोक अलार्म भी लगा रखे थे। अब कैबिन में खुद स्मोक करने की वजह से वो अलार्म बज जाते हैं और पूरे ऑफिस में पानी की बौछार होने लगती है। बेचारे सारे वर्कर्स डर के बाहर भागने लगते हैं कि, कि सच में आग तो नहीं लग गई। लेकिन यहाँ से काव्या टस से मस नहीं होती, वो वहीं बैठी रहती है, पूरी तरह से भीग गई थी। शायद वो खुद को पनिश कर रही थी, लेकिन किस लिए, किस बात के लिए खुद को पनिशमेंट दे रही थी, ये तो हमें आगे जाके पता चलेगा। यहाँ लावण्या अभी सब वर्कर्स के साथ बाहर पहुँच गई थी, लेकिन जैसे ही उसे रियलाइज़ होता है कि यहाँ सब है सिवाय उसके उस जल्लाद बॉस के, तो लावण्या न जाने क्यों अपनी हेल्पिंग नेचर के कारण शायद वो अंदर भाग जाती है उसे देखने के लिए। हर तरफ सिर्फ पानी ही पानी था, खाली चेयर्स, कहीं उसे काव्या दिख नहीं रही थी। लावण्या घबरा जाती है, काव्या बॉस बॉस कहाँ हो आप? लावण्या जैसे ही बॉस के कैबिन का दरवाज़ा खोलती है तो एकदम हैरान हो जाती है। काव्या वहीं बैठी थी और खुली आँखों से वो देख रही थी। लावण्या बोलती, ये बॉस किसे देख रही है? सामने की तरफ देखती है तो वहाँ बस खाली दीवार थी और कुछ भी नहीं। काव्या तो नजरें सॉरी पलकें झपकाना भी भूल गई थी। उसकी नज़रें मानो दीवार पर जम सी गई हों। लावण्या बोलती, बॉस बॉस उठो उठो, फायर अलार्म बज रहा है, हमें बाहर जाना होगा। पर काव्या वो अभी भी स्टिल उसी दीवार को देख रही थी। लावण्या काव्या को उठाने की कोशिश करती है। यहाँ काव्या दीवार से नज़रें हटा के लावण्या की तरफ देखती है। लावण्या काव्या को ज़बरदस्ती उठाते हुए कैबिन से बाहर ले आती है। काव्या बस एक ही चीज़ सोच रही थी, स्टूपिड लड़की कितनी इंसल्ट की, फिर भी ये मेरी हेल्प करने के लिए आई। क्या ये पागल है? नहीं, अच्छे बनने का दिखावा कर रही है ताकि तरस खा के मैं इसके साथ अच्छा व्यवहार करूँ। तो ये स्टूपिड है। तभी काव्या इतना बोलते हुए लावण्या को एकदम ज़ोर से पुश करती है। नीचे ज़मीन पर काफ़ी पानी होने के कारण वो खुद को संभाल नहीं पाती और पाँव फिसलने से वो नीचे धड़म गिरती है, जिससे बेचारी को अच्छी खासी चोट भी लगती है। तभी काव्या यूँ नीचे झुकती है। लावण्या को लगता है शायद काव्या उसकी हेल्प करने के लिए झुक रही है, पर काव्या तो नीचे गिरी हुई एक फाइल उठाती है जो कि गीली हो चुकी थी। उसे उठा के डेस्क पे पटकते हुए खुद भी बाहर चली जाती है। अब लावण्या को खुद पे ज़ोर से गुस्सा आ रहा था। नीचे फर्श पे वो अपना हाथ दे मारती है, फिर उठ के बाहर चली जाती है। सारे वर्कर्स यही बात कर रहे थे, सारे एम्प्लॉयज़ कह रहे यार ये फायर अलार्म बजा तो बजा कैसे? इस बात का जवाब शायद लावण्या को पता था, क्योंकि लावण्या जब अंदर गई थी तो उसने काव्या के हाथ में एक सिगरेट देखी थी। वो जानती थी कि ये सब काव्या की वजह से ही हुआ, पर वो कुछ भी नहीं बोलती। काव्या भी खामोश खड़ी थी सबके साथ, तो लावण्या भी बस खामोश खड़ी रहती है। थोड़ी देर में ऑफिस की फिर सारी सफाई सफाई हुई ज-, की, अ, मतलब की जाती है, पर उनमें अभी टाइम लग रहा था, तो इसलिए सारे जो एम्प्लॉयज़ थे वो पास के ही एक कैफ़े में जाके डेरा जमाए बैठे थे। काव्या अपनी कार में अकेली बैठी थी और कुछ सोच रही थी। वो बस अपने ऑफिस की पार्किंग में ही थी, बाकी सब वहाँ से जा चुके थे। यहाँ काव्या वहीं बैठे कुछ सोच रही थी और फिर सिगरेट जला के सिगरेट पीने लगती है। काव्या की जो विंडो था गाड़ी का वो खुला हुआ था पूरी तरह से। काव्या ने हाथ बाहर निकाला हुआ था। तभी एक बाइकर वहाँ आके बाइक रोकता है और वो इस मौके का फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा था। काव्या को गन पॉइंट पे लेता था कि वो काव्या को लूट सके। वहाँ दूसरी तरफ लावण्या, उसके मन में बस यही चल रहा था कि काव्या ने ऐसा क्यों किया, मतलब अपने ही ऑफिस में फायर अलार्म है ये तो उसे पता ही होगा ना, तो उसने क्या वो सिगरेट जानबूझ के जलाई थी? क्या वो चाहती थी फायर अलार्म बजे? पर ऐसा क्यों करेगी वो, मुझे पूछना चाहिए। और इतना सोचते हुए वो ऑफिस की तरफ आती है। ऑफिस में अंदर जाती हो तो भी सफाई वगैरह चल रही थी। कोई से बताता कि बॉस तो नीचे है पार्किंग में, तो वो पार्किंग में आ जाती है। यहाँ उस अटैकर ने काव्या को गन पॉइंट पे लिया हुआ था। काव्या अब कार से नीचे खड़ी थी और वो काव्या के बिल्कुल सामने उसे गन पॉइंट पे लेके खड़ा था। तभी वहाँ लावण्या आ जाती है और वो कहती है बॉस मुझे आपसे कुछ बात करनी है। मैं जानती हूँ कि वो इतना बोल के एकदम खामोश हो जाती है क्योंकि अब वो अटैकर लावण्या की तरफ गन कर लेता है। लावण्या सॉरी, क्या हो रहा है? I am sorry, मैं लगता है ग, गल, गल, गलत टाइम पे गलत जगह पे आ गई, मैं जाती हूँ। हाँ, जिस पे वो अटैकर बताता है हे डोंट मूव।
जिस पे बेचारी डर जाती है और वो लावण्या को कहते है इधर आओ। लावण्या डरते हुए आती है और वो उसे काव्या के साथ खड़ा कर देता है। अब दोनों ही गन पॉइंट पे थे। लावण्या बोलती मेरी तो किस्मत ही फूटी है, क्यों आई मैं यहाँ पे। तभी वो अटैकर काव्या को बोलता है कि हाँ अपने बैग मुझे दो, पर काव्या बैग नहीं दे रही थी। लावण्या बोलती दे दो ना, बैग ही तो है। काव्या बोलती इसमें मेरी खून पसीने की मेहनत है, मैं इसे नहीं दूंगी। लावण्या बोलती जान से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्या? काव्या बोलती हाँ जान से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लावण्या बोलती क्या करूँ मैं इसका। लावण्या उस अटैकर को बातों में उलझाने की कोशिश करती है, पर वो बंदा नहीं उछलता, उलझता ही नहीं है वो। वो बस उसे कहता है कि अपना मुंह बंद रखो और काव्या को गन पॉइंट पे लेता है। काव्या उसे अपना बैग नहीं दे रही थी, इसलिए वो ज़बरदस्ती खींचातानी करने लगता है और इस मौके का फ़ायदा उठा के लावण्या जो है वो पीछे पीछे होते होते वहाँ से जाने लगती है, क्योंकि उस आदमी का बिल्कुल भी लावण्या पे ध्यान नहीं था। लावण्या ऑलमोस्ट वहाँ से भाग ही चुकी थी, लेकिन फिर वो रुक जाती है क्योंकि अब उसे काव्या की फ़िक्र हो रही थी। चाहे काव्या जितनी बुरी बॉस क्यों ना हो, है तो एक इंसान ही, और लावण्या किसी भी इंसान को मुसीबत में छोड़ के तो जा नहीं सकती क्योंकि उसके असूलों के ख़िलाफ़ है। इसलिए लावण्या वापस आती है। यहाँ काव्या को रियलाइज़ हो चुका था कि लावण्या उसे अकेला छोड़ के चली गई और काव्या माइंड भी नहीं करती, क्योंकि उसकी जगह पे अगर काव्या होती तो वो भी यही करती, अपनी जान ही बचाती। आजकल का जो दौर है कोई किसी के बारे में थोड़ी सोचता है। पर काव्या एकदम शॉक्ड हो जाती है जब लावण्या उस आदमी के बिल्कुल पीछे आके खड़ी हो जाती है। काव्या लावण्या को देखते तो लावण्या उसे खामोश और नॉर्मल रहने का इशारा करती है। काव्या उस अटैकर को बातों में घुमाने की कोशिश कर रही थी, तभी पीछे से लावण्या मौके का फ़ायदा उठाते हुए उस अटैकर को बहुत ज़ोर से पुश कर देती है। अटैकर नीचे गिरता है, गन भी नीचे गिरती है, जिसे काव्या तुरंत ही उठा लेती है। तभी लावण्या जो है वो पुलिस को कॉल करके बुला लेती है। वो आदमी जो भी था, अटैकर बोलो गुंडा बोलो जो भी था, उसे पुलिस अरेस्ट करके ले जाती है। यहाँ काव्या लावण्या को बोलती है सब तुम्हारा ही प्लान था ना। लावण्या बोलती है व्हाट, कैसा प्लान? काव्या बोलती है तुमने इसे मेरे पास भेजा था ना, हाँ, ताकि मेरी जान पहले खुद खतरे में डालो, फिर मेरी जान बचाने के लिए भी खुद आ जाओ, ताकि महान बन जाओ मेरी नज़रों में। क्यों किया तुमने ऐसा, इसीलिए ना। लावण्या बोलती व्हाट, मैंने ऐसा किया? जिस पर बोलती हाँ मैं जानती हूँ तुमने यही किया। क्यों? गुड इमेज बनाने के लिए। I am not a stupid, समझी। और इतना बोल के लावण्या को ही ब्लेम करके चली जाती है। लावण्या बोलती है हाँ हाँ क्यों आई मैं इसे बचाने के लिए, मरने देती वही सही था। और फिर लावण्या ऊपर ऑफिस में चली जाती है, क्योंकि अब तक सारी सफाई हो चुकी थी और सारे जितने भी एम्प्लॉयज़ थे सारे वापस आ गए थे और सब अपना काम कर रहे थे। लावण्या भी अपना काम कर रही थी। देखते ही देखते ऑफिस छूटने का टाइम हो जाता है। लावण्या की सांस में सांस आती है, वो खुशी के मारे उठ उठने लगती है, पर तभी वहाँ काव्या आ जाती है और वो सबको बोलती है कि फायर अलार्म की वजह से तीन घंटे ऑफिस बंद रहा, किसी ने काम नहीं किया, तो वो तीन घंटे अब सबको ओवर टाइम करना पड़ेगा। वो तीन घंटे सब काम करेंगे और फिर ही घर जाएंगे, जिसे सुनते ही सबके मुंह बन जाते हैं, पर कोई भी काव्या से बहस नहीं कर सकता था, इसलिए सारे चुपचाप वापस काम करने लगते हैं। लावण्या को गुस्सा आता है, वो काव्या को घूरती है। उसका मन तो कर रहा था कि बोल दे खुद ही तो फायर अलार्म लगाया था, तो हमें ब्लेम क्यों कर रही हो, हमें क्यों रोक रही हो, लेकिन वो ऐसा नहीं करती, चुप रहती है। यहाँ लावण्या भी काम कर रही थी और देखते देखते तीन घंटे भी हो जाते। लावण्या बहुत खुश होती है, वो जल्दी से अपना बैग पैक करती है, अपना सारा स्टफ़ लेती है, अपना सारा सामान वाइंड अप करती है, एंड then वो ऑफिस से बाहर निकल जाती है। एक टैक्सी पकड़ती है और अपने घर आ जाती है, जहाँ वो आके लेटी ही थी कि तभी डोरबेल पे किसी की दस्तक होती है। वो दरवाज़ा खोलती है तो यहाँ उसकी लैंड लेडी आई हुई थी जो उसे आके डांटने लग जाती है। यहाँ लावण्या को बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था कि उसकी लैंड लेडी उसे डांट क्यों रही है, उसकी गलती क्या है। लावण्या बोलती है आप मुझे डांट क्यों रहे हो और मुझे इतनी बातें क्यों सुना रहे हो, मैंने किया क्या है। जिस पे बोलती क्या मतलब तुमने क्या किया है, हाँ आज बारह तारीख हो गई है और एक तारीख को तुमने मुझे रेंट देना था, अभी तक तुमने रेंट क्यों नहीं दिया। लावण्या कहती मैंने रेंट नहीं दिया, आप क्या मजाक कर रही हैं, मैंने रेंट दिया तो है। जिस पर वो लेडी बोलती कब तुमने मुझे रेंट दिया, हाँ बोलो। जिस पर बोलती है हाँ मतलब मैंने रेंट नहीं दिया पर आपको रेंट मिला तो। कहती अभी तुमने बोला रेंट दिया, अभी तुम कह रही रेंट नहीं दिया, पागल बना रही हो मुझे, हाँ मैं पुलिस को कॉल करूँगी अगर तुमने मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश भी की तो। लावण्या बोलती आप क्या कह रही हैं, मैं पिछले छः महीने से आ रह रही हूँ और आपको मुझ पर ट्रस्ट नहीं। एक सेकेंड, मैं मैं अभी बात कराती हूँ अपनी फ्रेंड से, उसने आपको रेंट दिया तो है। जिस पर बोलती तुम्हारी किसी फ्रेंड ने मुझे रेंट नहीं दिया और वो क्यों रेंट देंगे, रेंट तो तुम दोगी, तुम रहती हो यहाँ पे, तुम्हारी फ्रेंड्स थोड़ी। लावण्या बोलती just give me a minute. हाँ लावण्या अपनी एक फ्रेंड को कॉल करती है, उसे बोलती है हाँ यार वो मैंने तुझे पैसे दिए थे ना मेरी लैंड लेडी को देने के लिए, तो तूने उन्हें दिए थे ना। जिस पे बोलती है हाँ हाँ मैंने दे तो दिए थे। लावण्या बोलती है अच्छा वो बात कर मेरी लैंड लेडी से, और स्पीकर पे डाल दिया। जिस पे वो कहती शिट अब क्या करूँ। Lavanya I am so sorry, I know वो तुम्हारे रेंट के पैसे थे, पर एक्चुअली वो मेरा मोबाइल चोरी हो गया था और मुझे मोबाइल चाहिए था। तुझे तो पता है ना आजकल मोबाइल के बिना कहाँ ही कोई काम होता, और फिर मेरी जॉब बहुत इशू हो रहे थे, मेरी जॉब छूट सकती थी, तो I am sorry पर मैंने उन पैसों से अपने लिए मोबाइल ले लिया। लावण्या बोलती व्हाट, तुम ऐसे कैसे कर सकते हो, तुम जानती हो मेरे पास बस वही पैसे थे, तुम, तुम, तुम दोस्त हो मेरी, तुम मेरे साथ ऐसे कैसे कर सकते हो। लावण्या को बहुत बुरा लगता है, पर उसकी फ्रेंड उसे सॉरी कह के कॉल ही कट कर देती है। लावण्या दोबारा कॉल करती है तो उसकी फ्रेंड कॉल भी पिक नहीं करती। लैंड लेडी कहती है कि देखो ये सब ड्रामा ना मेरे सामने नहीं चलेगा, मुझे मेरे रेंट से मतलब है, बताओ कब दे रही हो।
लवन्या बोलती I am sorry, मैंने तो टाइम पे I am so sorry, मैं मैं बहुत जल्द दे दूँगी। लैंडलेडी वहाँ से जाने लगती है और उससे पहले जाते जाते कहती है कि आजकल किसी पे ट्रस्ट नहीं करना चाहिए, तुम्हारी बात से तो मुझे सीख मिल ही गई है, तुम्हारे साथ जो हुआ उससे मैंने सीख लिया है, इसलिए तुम पे मैं ट्रस्ट नहीं कर सकती। तुम्हारे पास सिर्फ तीन दिन है, मुझे अगर रेंट नहीं मिला तो फिर तुम्हें धक्के दे के बाहर निकालूंगी और पुलिस में तुम्हारी कंप्लेन अलग करूँगी। लावण्या बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है, उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो तीन दिन में यार कहाँ से इतनी ज़्यादा अमाउंट लेके आएगी, अभी अभी तो ऑफिस ज्वाइन किया है, सैलरी आने का तो चांस ही नहीं है। लावण्या बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है, वो अपने सारे फ्रेंड्स को बारी बारी कॉल करने लगती है और उसको कोई भी फ्रेंड कॉल पिक नहीं कर रहा था। या लावण्या बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है, वो अपने उस फ्रेंड को भी कॉल करती है जो उसका रेंट खा गई, पर उसकी फ्रेंड ने तो शायद उसे ब्लॉक कर दिया था क्योंकि अब तो कॉल ही नहीं लग रही थी। लावण्या बुरी तरह परेशान हो जाती है कि एक मुसीबत ख़त्म होती नहीं कि दूसरी पहले ही आन पड़ती। लगता है मैं ना ऊपर वाले की फेवरेट हो गई हूँ, जब देखो बस मुझे ही परेशान करते रहते हैं। लावण्या को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो अब क्या करे। तभी लावण्या को अपनी उस फ्रेंड का ख्याल आता जिसे लावण्या ने भी कुछ टाइम पहले कुछ पैसे उधार दिए थे। लावण्या अपनी उस फ्रेंड को कॉल करती है पर वो फ्रेंड भी कॉल पिक नहीं कर रही थी। लावण्या उसे बार बार कॉल करती है जिस पर उसकी फ्रेंड बोलती है अरे यार इससे पैसे क्यों उधार ले लिए, तो पीछे पड़ गई, अभी तो कुछ ही दिन हुए पैसे लिए हुए, क्या करूँ, कैसे ब्लॉक कर दूँ, नहीं नहीं ब्लॉक नहीं कर सकती यार, एक काम करती हूँ मैं ना मोबाइल ही स्विच ऑफ कर देती हूँ। इतना बोल के लावण्या की वो फ्रेंड तो अपना मोबाइल ही स्विच ऑफ कर देती है। अब इस बार जब लावण्या कॉल करती है तो मोबाइल ही स्विच ऑफ जा रहा था, जिस पे लावण्या बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। अब क्या करूँ, मुसीबत के वक्त ना कोई भी साथ नहीं देता, क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ, तीन दिन में रेंट नहीं दिया तो सर से ये छत भी जाएगी, शिट क्या मुसीबत आन पड़ी है, अब क्या होगा मेरा। लावण्या इतनी ज़्यादा वरीड हो जाती है कि ना तो उसे भूख लग रही थी और ना ही उसे नींद आ रही थी। वो टेंशन के मारे इधर उधर घूमे जा रही थी और बस यही सोच रही थी कहाँ से मैं इतने सारे पैसों का इंतज़ाम करूँ, वो भी इतनी जल्दी। ऊपर वाले हंसले हंसले मेरी हालत पे, क्या करूँ। लावण्या को कुछ समझ नहीं आ रहा था। अपनी सारी फ्रेंड से जिनसे होप थी सबको कॉल करके देख लिया पर कोई भी कॉल पिक कर ही नहीं रहा था। यहाँ लावण्या परेशान होकर अपने बेड पे लेट जाती है और बस करवटों इस पे करवटें बदलती रहती है क्योंकि जो हुआ उसके बाद उस बेचारी की नींद ही उड़ गई थी। वहाँ दूसरी तरफ हमारे काव्या का भी कुछ यही हाल था। काव्या की भी थोड़ी नींदें उड़ी उड़ी सी थी, लेकिन ऐसा क्यों है, वो सुकून से सो क्यों नहीं पा रही। वेल इसके बारे में तो हमें आगे जाके पता चलेगा। यहाँ देखते ही देखते पूरी रात बीत गई थी, लेकिन लावण्या की आंखों में नींद थोड़ी सी भी नहीं थी। लावण्या टाइम देखती है, सुबह भी हो गई। फिर वो शावर लेती है, रेडी होती है ऑफिस में जाने के लिए, और जैसे ही वो ऑफिस पहुंचती है ना तो भाई साहब तुरंत ही काव्या का गुस्सा उस पर भड़क उठता है। काव्या अपना सारा गुस्सा लवन्या पे निकाल देती है। लवन्या को समझ नहीं आता कि हाँ मैंने क्या कर दिया, अब ये लड़की मुझ पे क्यों चिल्ला रही है, जब देखो बस चिल्लाती ही रहती है। बेचारी लवन्या, काव्या ने जितना उसका इंसल्ट किया था उस पर तो लवन्या को जॉब छोड़ देनी चाहिए थी, लेकिन अभी तो लवन्या जॉब छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी, क्योंकि अगर जॉब भी चली गई, घर भी चले गया तो क्या करेगी वो, कहाँ जाएगी, कहाँ रहेगी, क्या खाएगी, क्या पिएगी, ये सारी टेंशन उसके दिमाग में चलने लगती है। लवन्या चुपचाप काव्या का सारा गुस्सा बर्दाश्त करती है और उसके बाद काव्या बोलती जस्ट गेट आउट, तुम जैसी लड़की को ना जॉब पे रखना ही नहीं चाहिए था। जिस पर लवन्या को बहुत गुस्सा आता है। लवन्या गुस्से में काव्या की तरफ देखते है, लेकिन फिर नज़रें चुरा के वहाँ से चली जाती है। लवन्या बाहर आके अपनी डेस्क पे बैठी अपना माथा पीट रही थी। तभी लवन्या की वही फ्रेंड आती है जो उसे कहती है क्या हुआ, बॉस इतना गुस्से में क्यों है? लवन्या बोलती मुझे तो नहीं पता, तुझ में हिम्मत है तो जाके पूछ ले बॉस से। जिस पे उसकी फ्रेंड बोलती सॉरी यार, हम सॉरी, इट्स ओके, अगर तू जॉब छोड़ना चाहती है तो कोई बात नहीं, मैं कोई और सेक्रेटरी ढूंढ लूँगी, वैसे भी मुझे तो आदत ही पड़ गई हर दूसरे दिन सेक्रेटरी ढूंढने की। जिस पे लवन्या बोलती मैंने तुझे बोला मैं जॉब छोड़ रही हूँ, हाँ। जिस पे कहती है क्या इतने इंसल्ट करवाने के बाद भी तू यहाँ रुकेगी? लवन्या बोलती है क्योंकि मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है। उसकी फ्रेंड बोलती है क्यों, क्या हुआ? तो लवन्या अपनी पूरी दुख भरी दास्तान सुना देती है। जिस पर उसकी फ्रेंड बोलती है सॉरी यार, तेरी लाइफ में पहले इतनी प्रॉब्लम से ऊपर से मैंने तेरी प्रॉब्लम बढ़ा दी। लवन्या बोलती है इट्स ओके यार, थैंक्स टू यू, ये जॉब तो है मेरे पास, ये भी छूट गई तो पता नहीं क्या ही करूँगी मैं। जिस पर उसकी फ्रेंड बोलती अच्छा ठीक है, मैं तेरी कुछ हेल्प कर सकती हूँ पैसों में, आई I mean mean, वैसे तो मेरी भी सैलरी इतनी नहीं है, पर इट्स ओके, मैं एक मंथ में थोड़े कम एडजस्ट कर लूँगी पैसों से। लवन्या बोलती नो नो इट्स ओके, तुम्हारे खुद के बहुत खर्चे हैं, इट्स ओके, तुम तुम क्यों परेशान होगी मेरी वजह से, और वैसे भी हम तो कोई इतने ख़ास दोस्त भी नहीं है, मेरे तो आठ आठ साल पुराने दोस्तों ने मुझसे मुंह फेर लिया तो तुम क्यों ही मेरी हेल्प करोगी। लवन्या इतना बोल के फ्रेश होने चली जाती है। लेकिन थोड़ी ही देर में लवन्या की ये जो न्यू फ्रेंड थी वो भी लवन्या से मिलने वॉशरूम में आती है और कहती हम्म, माना आठ साल की दोस्ती को उन्होंने वैल्यू नहीं दी, पर मेरे लिए ना तेरी इस दोस्ती की बहुत वैल्यू है, तूने तब मेरी हेल्प की जब मुझे तेरी हेल्प की बहुत ज़रूरत थी, अब मेरी बारी, ये ले, ज़्यादा तो नहीं है पर मैं इतनी अफोर्ड कर सकती थी, इतनी बस तेरी हेल्प कर सकती थी। लवन्या के हाथों में उसने कुछ पैसे रखे थे, अंदर वहाँ से चले जाते हैं। लवन्या उन पैसों को देखते उन्हें काउंट करती है, कहती वाह, मुझे लगा था कि कोई कोई इतना अच्छा कैसे हो सकता है और मेरे साथ कैसे हो सकता है, मैंने तो आज तक जिसके साथ भी अच्छाई की इसलिए बदले में मेरे साथ सिर्फ बुराई ही की, मेरा सिर्फ बुरा ही जाना, पर इसको तो मैंने कितनी बातें सुनाई दी यार। अब लवन्या को थोड़ा गिल्टी भी फील होने लगता है। लवन्या सोचती है कि नहीं यार मैं इससे पैसे नहीं ले सकती हूँ।
और लावण्या जो है वो पैसे रिटर्न करने के लिए ना अपनी फ्रेंड के पास आती है। अपनी लैंडलेडी की कॉल आती है जो उसे कहती है कि अच्छा सुनो, वो मैंने तुम्हें तीन दिन का टाइम दिया था ना, अब सिर्फ दो दिन बचे हैं। और कहती क्या, कल ही तो तीन दिन का टाइम दिया था। कहती हाँ तो तीसरा दिन कल ही था, अब सिर्फ दो दिन है, अगर दो दिन में तुमने रेंट पे नहीं किया ना तो चुपचाप से फ्लैट खाली कर देना। इतना बोल के कॉल ही कट कर देती है। बेचारी लावण्या अब उन पैसों को देखती है, आई थी तो कि वापस करूँगी, लेकिन अब अगर पैसे वापस करती है तो क्या ही करेगी, इसलिए वो पैसे ना चाहते हुए भी बेचारी रख लेती है और अपने फ्रेंड को थैंक्स बोलती है। मतलब कॉफ़ी बना के लेके आती है, उसके ऊपर चिट होती है थैंक्स एंड सॉरी वाला भी। इस पर उसकी फ्रेंड मुस्कुराते हुए आंखों से इशारा करती है इट्स ओके कोई ना। उसके बाद लावण्या बैठ के अपना काम करने लगती है। वहाँ दूसरी तरफ काव्या वो किसी का वेट कर रही थी, लेकिन जिसका वो वेट कर रही थी वो शायद अभी तक आया नहीं था, जिस पे काव्या बहुत ज़्यादा भड़क उठती है। और तभी काव्या को एक कॉल आती है और काव्या जल्दी में कहीं निकल जाती है। काव्या खुद ड्राइव कर रही थी, वो थोड़ा ही दूर गई थी कि तभी उसकी कार का टायर पंचर हो जाता है। काव्या, काव्या बोलती शिट, ये भी आज होना था, अच्छा मैं पहले से ही लेट हूँ, ओह क्या मुसीबत है। उसके बाद काव्या अपनी कार वहीं छोड़ती है, एक टैक्सी लेती है और किसी से मिलने के लिए एक कैफ़े में चली जाती है। क्या काव्या बैठी बस यही सोच रही थी, अरे यार कहाँ रह गया ये, अभी तक आया क्यों नहीं। तभी वहाँ काव्या के पास एक लड़का आता है और कहता है अरे वाह काव्या, तुम तो वक्त से पहले ही आ गई। काव्या बोलती क्योंकि मुझे वक्त की कीमत का पता है, लेकिन तुम्हें वक्त की अहमियत का अंदाज़ा नहीं। जिस पे वो हंसने लगता है और कहता है मुझसे मिलने की जल्दी थी या फिर अपनी डेट से मिलने की जल्दी थी। काव्या मुस्कुराती है और कहती तुमसे मिलने की जल्दी क्यों ही होगी, एनीवे कौन है वो। जिस पे कहती अरे relax relax relax, it's a blind date, तो तुम उसे रात में डेट पे ही मिलोगी। काव्या बोलती पर मुझे कुछ तो बताओ उसके बारे में, आई मीन किस टाइप की इंसान है वो। तो वो कहते अरे रिलैक्स ना, इतनी जल्दी भी क्या है, वैसे मैडम तुम तो इन सब चीज़ों से दूर भागती हो, तो अब ब्लाइंड डेट के लिए अचानक से रेडी कैसे हो गई। काव्या बोलती क्योंकि मुझे कल रात ही एहसास हुआ है कि इंसान जितना भी सोच ले वो कभी अकेला खुश रह नहीं सकता, उसे खुश रहने के लिए किसी पार्टनर की ज़रूरत होती है। अब बस मुझे कोई कोई चाहिए, क्योंकि कब तक मैं बिना प्यार के रहूँगी। जिस पर उसका वो फ्रेंड हंसने लगता है, वाह प्यार मोहब्बत की बात है, वो भी काव्या के मुंह से, हम्म जच नहीं रही है तेरे मुंह पे ये सारी बातें। काव्या बोलती हम्म लेकिन तेरे मुंह पे ना मेरे हाथों की छाप बहुत अच्छे से जचेगी, बताऊँ चाहिए छाप। और कहता अरे नहीं नहीं रहने दे। एनीवे उसे ब्लैक कलर बहुत पसंद है, तो अगर आज तू ब्लैक ड्रेस पहन के आए तो मुझे लगता है तुम दोनों की सेटिंग पक्की हो जाएगी।
और उसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। काव्या वहीं बैठी कॉफ़ी इंजॉय करती है और उसके बाद वो एक मीटिंग के लिए चली जाती है। और यहाँ लावण्या वो ऑफिस में काम के साथ साथ ये भी सोच रही थी कि आधे पैसों का तो जुगाड़ हो गया है, बाकी आधे पैसे कहाँ से लाऊं, कोई तो होगा ना जो मेरी हेल्प करेगा, किससे हेल्प लूँ किससे लूँ। लावण्या इसी कन्फ्यूजन में थी कि तभी उसे एक कॉल आ जाती है और ये कॉल जो है वो किसी और की नहीं बल्कि उसके क्रश की ही थी। लावण्या ये कॉल बिल्कुल भी पिक नहीं करती, वो चुपचाप बस अपने मोबाइल की स्क्रीन की तरफ देख रही थी। तभी उसकी फ्रेंड आती और कहती, यार कब से तुम्हारा मोबाइल बज रहा है, हाँ ये क्या तरीका हुआ, तुम उठा क्यों नहीं रही। लावण्या बोलती, मेरा मोबाइल तो मेरी मर्जी। जिस पे वो हंसने लगती हैं, हम्म तो इस कॉल को अवॉइड किया जा रहा है, बॉयफ्रेंड है, हाँ लड़ाई की है क्या उससे, उसका मोबाइल नहीं उठा रहे हो, कॉल नहीं उठा रहे हो। लावण्या बोलती, बॉयफ्रेंड तो है पर किसी और का। तो बोलती, ओके तो उसने तुम्हें चीट किया। लावण्या बोलती, नहीं ऐसा कुछ नहीं था, he is just my friend. जिस पे लावण्या की फ्रेंड बोलती, तो ये बात तो मुझे पहले बोल सकती थी कि he is just your friend, पर तुमने बोला कि बॉयफ्रेंड तो है किसी और का, मतलब तुम चाहती थी कि वो तुम्हारा बॉयफ्रेंड बने। जिस पे अब लावण्या एकदम चुप हो जाती है। वो कहती, ओह गॉड लव, तुम्हारा तो नाम ही लव है, तो तुम्हारी किस्मत में लव क्यों नहीं होगा, देखना तुम्हारी किस्मत में लव ज़रूर होगा। लावण्या बोलती है, लव नाम रखने से ना इंसान को लव मिल नहीं जाता, पता नहीं मेरा नाम ये रखा है क्यों, एनीवे तो मेरा निकनेम है, तुम्हें कैसे पता। जिस पे वो कहती, मैडम शायद तुम भूल गई हो, उस ग्रुप में मैं भी हूँ जहाँ थोड़ी देर पहले तुम्हें लव लव कह के पुकारा जा रहा था। लावण्या बोलती, मुझे किसने मेंशन किया वहाँ पे, वेट मैं चेक करती हूँ। लावण्या चेक करती है तो उसे किसी और ने नहीं बल्कि उसके वही क्रश ने ही मेंशन किया हुआ था और उसने ग्रुप में ही लावण्या से पूछा हुआ था कि कहाँ हो, इग्नोर क्यों कर रही हो, और तुम तो मिलने आने वाली थी, मिली भी नहीं हो कहाँ। लावण्या तुरंत उसे कॉल करती है, ये क्या तमाशा बना रहे हो तुम ग्रुप में, हाँ मुझे मेंशन क्यों किया। तो वो कहता, तो क्या करूँ, तुम मेरी कॉल पिक नहीं कर रही हो, मैसेजेस चेक नहीं कर रही हो, तो डीएम कर करके थक गया था, तो जीसी में मैसेज कर दिया, बाय the way चल क्या रहा है, इग्नोर क्यों कर रही हो। लावण्या बोलती, ऐसा कुछ नहीं है, I am not ignoring you. तो कहते अच्छा तो फिर तुम आज रात को मिलने आ रही हो ना। लावण्या बोलती, क्यों मिलूँ मैं, किस खुशी में मिलूँ। तो कहते क्या मतलब लावण्या, ये क्या बात होती है, मुझे तुम्हें किसी से मिलवाना है। लावण्या बोलती है, मैं मैं बिज़ी हूँ। तो कहते हुआ क्या बताओ मुझे। लावण्या बोलती कुछ नहीं हुआ। वो कहते ठीक है तो तुम आज रात मिलने आ रही हो, तुम्हें मेरी कसम बस और मैं कुछ नहीं सुनूंगा। तब बोल के कॉल ही कट कर देता है और थोड़ी देर में लावण्या को एक लोकेशन सेंड कर देता है व्हाट्सएप पे। लावण्या चेक करती है, ये एक जो है वो क्लब की लोकेशन थी। लावण्या बोलती मिलने के लिए क्लब में ही बुला रहा है, क्यों गर्लफ्रेंड मर गई है क्या इसकी। लावण्या थोड़े गुस्से में थी इसलिए ऐसे बात कर रही थी, वरना वो ऐसी बातें करती नहीं है। वेल लावण्या जो है वो जल्दी से ऑफिस का काम ख़त्म करती है और ऑफिस से जैसे फ्री होती है सीधा घर जाती है।
जहाँ वो अच्छे से ड्रेसन अप होती है। भाई अब एक्स को एक्स को एक्स एक्स को जलाना तो है, आई मीन एक्स क्रश को। तो वो अच्छे से रेडी शेडी होती है, जितना वो आज तक कभी रेडी नहीं होती, अच्छे से मेकअप करती है, सबसे बढ़िया वाला ड्रेस पहनती है। और उसके बाद वो एक टैक्सी लेती है और भाई क्लब के लिए निकल पड़ती है। थोड़ी देर में वो उस क्लब में पहुंच गई थी। जहाँ वो पहुंचते ही अपने फ्रेंड को कॉल करती है, तो अब उसका फ्रेंड ही कॉल पिक नहीं कर रहा था, जिस पर लवन्या को बहुत गुस्सा आता है, मुझे यहाँ बुला लिया और अब कॉल भी पिक नहीं कर रहा। लवन्या मुँह फुला के एक जगह पे बैठ जाती हैं और तभी वहाँ पे लवन्या का फ्रेंड आ जाता है। सो सॉरी यार, सो सॉरी, मोबाइल साइलेंट पे था। लवन्या बोलती इट्स ओके, मुझे क्यों बुलाया? तो कहते अरे बताया था ना किसी से इंट्रोड्यूस करवाना है। लवन्या बोलती और कौन है वो? जिस पर कहते हैं अरे बताऊंगा बताऊंगा, इतनी जल्दी भी क्या है, बस थोड़ी देर में वो यहाँ आने वाली है। लवन्या बोलती है आने वाली है लड़की, मतलब इसकी गर्लफ्रेंड ही होगी। लवन्या इतना बोल के ना एकदम से अपसेट हो जाती है और ना मतलब ऐसे बहाने मान लगाने लगती है, मुझे बहुत इंपॉर्टेंट काम है, मैं तो भूल ही गई थी, मैं एक प्रोजेक्ट सुबह सबमिट कराना तो आई हैव टू गो. जिस पे वो, वो लड़का लवन्या का हाथ पकड़ लेता है। जैसे वो लवन्या का हाथ पकड़ता है ना, लवन्या की हार्ट बीट एकदम से बढ़ जाती है। लवन्या उसे देख के मुस्कुराने लगती है, लेकिन तभी वहाँ पे उस लड़के की गर्लफ्रेंड आ जाती है जो कहती ओबरॉय। तो मतलब इस लड़के का नाम ओबरॉय था। ओबरॉय तुरंत पीछे घूमता है, तो फाइनली आ गई तुम, हाँ। तो वो दौड़ के उस लड़की को हक कर लेता है। अब ये देख के लवन्या को बहुत ज़्यादा जेलसी फील होती है, बहुत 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 ज़्यादा। बेचारी लवन्या अपनी आंखों के सामने अपने एक्स को किसी और को गले लगाते हुए देखना पड़ रहा था बेचारी को। तभी ओबरॉय जो है वो उस लड़की को लवन्या के पास लेके आता है। लवन्या शी is Sunaina. लवन्या बोलती है हे सुनैना व्हाट्सअप। तो लोग बातें करने लगते हैं और एक टेबल पे बैठ जाते हैं। ओबरॉय बोलता है कि मैं ड्रिंक्स लेके आता हूँ, जिस पे लवन्या कहती है नहीं नहीं मेरा मन नहीं है, तुम तुम दोनों एंजॉय करो, मुझे निकलना है। लवन्या उठने लगती है पर तभी ओबरॉय उसका हाथ पकड़ता है, अरे यार अभी कुछ बताना है तुझे, बैठना। लवन्या बोली मैंने बोला ना कुछ कुछ अर्जेंट है। वो कहता है कुछ अर्जेंट नहीं है, तो बैठ यहाँ पे, तुझे हमारे दोस्ती की कसम। बेचारे लवन्या ना चाहते हुए भी उसे वहाँ पे रुकना पड़ता है। तभी सुनैना लवन्या को कहती है ओबरॉय तो हमेशा तुम्हारी ही बात करता रहता है, वैसे सच कहूँ तो मुझे तुमसे काफ़ी जलन होती है। लवन्या बोलती है मुझसे जलन। और लवन्या बोलती है मुझसे क्यों? तभी वहाँ पे ओबरॉय आ जाता है ड्रिंक्स लेके। उसके बाद ये तीनों ही ड्रिंक करने लगते हैं। वहाँ दूसरी तरफ काव्या वो ब्लाइंड डेट के लिए रेडी हो रही थी और वो अपने फ्रेंड को कॉल करती है, अरे लोकेशन तो भेज दो। उसका फ्रेंड भी लोकेशन भेज देता है। लवन्या थोड़ी देर में जो है वो उसी क्लब में पहुंच जाती है जहाँ लव सॉरी काव्या पहुंच जाती है, जहाँ लवन्या अपने फ्रेंड्स के साथ थी। यहाँ काव्या बोलती है अरे यार ये कैसा क्लब चूज़ किया, इससे अच्छे वाला चूज़ नहीं कर सकती थी, लड़की की चॉइस तो एकदम बेकार है।
पता नहीं लड़की कैसी होगी, हम दोनों के बीच बात ढंग से हो भी पाएगी या नहीं। काव्या थोड़ी सी कंफ्यूज थी, मतलब वो डेटिंग वेटिंग से दूर रहती थी, उसने सालों बीत गए थे, उसने कभी किसी को डेट नहीं किया था, इसलिए वो थोड़ी नर्वस हो रही थी। बहुत साल के बाद डेट पे जो आई थी, नर्वस हो रही थी, इसलिए ड्रिंक ऑर्डर कर देती है। लवन्या जो है वो अपनी फ्रेंड को बोलती है मैं फ़्रेश होके आती हूँ। वो फ्रेश होने के लिए उठने लगती है, तभी वेटर से टकरा जाती है। लवन्या की ड्रेस पे जो है वो ड्रिंक गिर जाता है। वेटर बोलता है I am so sorry ma'am, I am so sorry. Lavanya बोलती है इट्स ओके, ड्रिंक ही तो है। और उसके बाद लवन्या जो है वो रेस्ट रूम में चली जाती है, जहाँ वो अपने ड्रेस को जो है वो साफ़ कर रही थी। तभी वो एक लड़की को देखती है जो वो मतलब उधर ही रेस्ट रूम में किसी लड़की को किस कर रही थी। लवन्या कहती छी ये सब क्या है, क्या देख लिया मैंने। अब लवन्या जो है वो वहाँ से जाने लगती है, तभी मतलब वो लड़की कहती है अरे शिट शिट शिट, पीछे हटो पीछे हटो, मेरी कॉल आ रही है। और <clears throat> किस करते हुए लड़की को पीछे करती है, अपनी कॉल पिक करती है, हाँ हाँ मैं बस पहुँच रहा हूँ। और इतना बोल के फिर से उस लड़की को किस करने लगती है। लवन्या ये सब कुछ देखती है, फिर उसे थोड़ा अजीब लगता है सब कुछ। उसने फर्स्ट टाइम ऐसे किसी लड़की को किस करते हुए देखा था, तो वो थोड़ा उसे अच्छा नहीं लगता, थोड़ा अजीब सा लगता है। और तो वो वॉशरूम से बाहर आ जाती है, अच्छी पता नहीं कैसी लड़की थी, क्या कर रही थी उसके साथ। फिर लवन्या जो है वो वापस आके टेबल पे बैठ जाती है अपने दोस्तों के साथ। यहाँ अप्रोच होता है, वो बताता है कि she is she is my girlfriend, मैं, मैं बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, सबसे पहले तुम्हें बताना चाहता था इसके बारे में, लेकिन उस दिन तो तुम हम वेट ही कराती रही हमें। लवन्या बोलती सॉरी वो कुछ इम्पोर्टेंट था, congratulations, I am very happy, both of you you look perfect. अच्छा चलो अब अब मैं चलती हूँ। लवन्या इतना बोल के खड़ी होती है, अपना बैग ऐसे शोल्डर पे रखती है। तभी सुनैना बोलती है अरे नहीं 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 अभी नहीं, मुझे तो तुमसे बहुत बातें करनी है। लवन्या बोलती मुझसे बातें? तो कहती हाँ मैंने सोच रखा था जब भी तुमसे मुलाकात होगी तुमसे कुछ क्वेश्चन करूँगी ओबरॉय के बारे में। लवन्या बोलती ओबरॉय सामने ही बैठा है, तुम इसी से क्यों नहीं पूछ लेती? जिस पर कहती अरे नहीं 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 नहीं, इससे बेहतर तो तुम मुझे इसके बारे में बता पाओगे। लवन्या बोलती मैं इसकी अम्मा नहीं हूँ। जिस पे वो हंसने लगती है अरे यार तुम भी क्या अच्छा मजाक करती हो, पर तुम इसकी बेस्ट फ्रेंड हो ना। लवन्या बोलती या बट मैं तो सिर्फ बेस्ट फ्रेंड हूँ, तुम गर्लफ्रेंड, तुम मुझसे ज़्यादा तो तुम ही जानती होगी। हाँ तो बोलती अरे तुम इतने जाने की जल्दी क्या है, बैठो ना। लवन्या बोलती मैं फ्रेश होके आती हूँ। सुनैना बोलती तुम अभी तो फ्रेश होके आई थी। लवन्या बोलती तो क्या मैं दोबारा नहीं जा सकती? तो इतना बोल के लवन्या जो है वो वहाँ से चले जाती है। एक्चुअली वो बस वहाँ से भागना चाहती थी, फ्रेश होने जाती है। अरे यार क्या मुसीबत है, ये सुनैना तो पीछे ही पड़ गई, मुझे जाने ही नहीं दे रही है, मुझे नहीं रुकना यार, समझ नहीं आ रहा उसे। आह इतना गुस्सा आ रहा है कि क्या ही बताऊँ। मेरे साथ ही ऐसा होना था, मेरे ही क्रश मुझे अपनी ही गर्लफ्रेंड से इंट्रोड्यूस करवा रहा है। वाह यही दिन देखने के लिए तो इतनी बड़ी हुई थी मैं।
और फिर लवन्या थोड़ा गुस्से में मुंह फुलाए हुए बाहर आती है। तभी उसकी नज़र काव्या पे पड़ती है। शिट शिट काव्या काव्या ये क्या क्या करी है, अरे इसने मुझे यहाँ देख लिया ना, यहीं पे अपनी बॉस गिरी जलाना शुरू हो जाएगी, सबके सामने मेरी इंसल्ट कर देगी। नहीं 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 लवन्या अपनी इज्जत बचा के भाग। लवन्या अपना बैग इसे अपने मुंह के सामने रखते हैं और वहाँ से जाने लगती है। तभी उसके सामने ना वही लड़की होती है जो भी मतलब वॉशरूम में किस कर रही थी किसी को। लवन्या बोलती ये ये बॉस से मिलने क्यों जा रही है। लवन्या वहीं रुक के ना मतलब ये सब देखने लगती है। तो वो लड़की जो है काव्या से मिलती है, हाय काव्या बोलती है हाय तुम, तो बोलती है मैं ही हूँ तुम्हारी ब्लाइंड डेट, जिस पे काव्या हंसने लगती है। और फिर ये लोग बातें करने लगते हैं और वो लड़की जो है वो काव्या से मतलब थोड़ी फ्रैंक भी होती जैसे कुछ लड़कियां होती हैं टच्ची वच्ची टाइप, तो काव्या को भी ये सब अच्छा नहीं लग रहा था, तो काव्या भी ज़्यादा उसे टच्ची वच्ची नहीं होने दे रही थी। यहाँ लवन्या बोलती छी बॉस की फ्रेंड्स कितनी ख़राब है यू. और फिर यहाँ लवन्या जो है वो वापस अपने फ्रेंड्स के बीच में आके बैठ जाती है। यहाँ ओबरॉय जो है वो बार बार ड्रिंक्स पे ड्रिंक्स ला रहा था। यहाँ सुनैना जो है वो पिए जा रही थी, जिस पे काव्या लवन्या को गुस्सा आ जाता है, मैं क्यों पीछे रहूँ, ये तो मेरा ओबरॉय भी छीन लिया और ऊपर से मेरी ड्रिंक भी पी रही है, इसकी तो ये सारी ड्रिंक तो मैं ही ख़त्म करूँगी। लवन्या भी गुस्से में पिए जा रही थी। यहाँ लवन्या फुल लोन टली हो जाती है। वहाँ सुनैना भी फुल टली हो गई थी। यहाँ बेचारा ओबरॉय अपने सर पे दोनों हाथ रख के, क्या ज़रूरत थी मुझे इतनी ड्रिंक्स लाने की, दोनों टली हो गई, मैं एक साथ दोनों को कैसे संभालूं। अब वो बेचारा सुनैना को संभालता तो लवन्या उछलने कूदने लगती, वो हंगामा करने लगती, उसको संभालने लगता तो सुनैना हंगामा करने लगती। फिर यहाँ सुनैना जो है वो ओबरॉय की बाहों में बाहें डाल के उसे वहीं पे किस करने लगती है, जिसके बाद तो भाई लवन्या तो गुस्सा उसका आपे से बाहर हो जाता है और वो तुरंत एक और शॉट पीती है और फिर यहाँ इन दोनों को अलग कर देती है। ओबरॉय बोलते हैं क्या कर रही हो तुम लवन्या, संभल के तुम गिर जाओगी। और ऐसे ही होता है, लवन्या नीचे गिर जाती है। ओबरॉय बोलते हैं शिट क्या करूँ, इसे संभालूँ या उसे। अब एक तरफ गर्लफ्रेंड तो दूसरी तरफ बेस्ट फ्रेंड, बेचारा ओबरॉय जाए तो जाएगा। वो लवन्या को उठा के सोफे पे बिठाता है और अपने एक कॉमन फ्रेंड को कॉल करता है जो लवन्या का भी दोस्त था और ओबरॉय का भी, उसे कॉल करता है और उसे हेल्प के लिए बुलाता है। वो कहता है हाँ चल चल ठीक है, मैं पाँच मिनट में आ रहा हूँ, तो एक काम कर लवन्या को वहीं छोड़ दे, मैं आ जाता हूँ। ओबरॉय बोलते पक्का तू उसे संभालेगा ना? कहता हाँ मैं बस पाँच मिनट में आ जाऊँगा, यहीं पास में हूँ, तू जा अपनी गर्लफ्रेंड को लेके। तो वो कहता है ठीक है लवन्या तुम यहीं बैठो, हाँ अभी तुम्हें लेने के लिए आ रहे हैं। इतना बोल के ना वो अपनी गर्लफ्रेंड को यानी सुनैना को संभालता हुआ पेमेंट करता हुआ वहाँ से चला जाता है। यहाँ लवन्या इतने नशे में थी, वो कैसे एक जगह टिक के बैठ सकती थी।
वो तो नशे की हालत में हंगामा करने लगती है, वहीं स्टेज पे चढ़ जाती है, इतना डांस करती है, इतनी मस्ती करती है और तभी काव्या की नज़र भी लवन्या पे पड़ जाती है। लवन्या इतने नशे में थी, इतना हंगामा जो कर रही थी, काव्या कैसे ही मिस कर सकती थी। काव्या लवन्या को देखती है तो थोड़ा सा हंसती है। लवन्या का वो पागलपन, उसकी वो हरकतें थोड़ी सी क्यूट लगती हैं। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में और देखते हैं कि आने वाले पार्ट में क्या होगा। अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना कि वीडियो का कौन सा पार्ट, कौन सा सीन या फिर कौन सा डायलॉग आपको अच्छा लगा। चैनल पर नए हो या फिर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत गलत बात है और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Okay then tata, bye bye and take care.